Hello students, welcome you again on my YouTube channel, Advanced Learning Center. My name is Meenakshi. Last video में हमने डिस्कुस किया था Subsidory Book Part 1. Subsidory Book में हमने डिस्कुस की थी कुछ बुक्स जैसे की Portraise Book, Portraise Return Book, उसके इलावा Sales Book, Sales Return Book, Bill Receivable, Bill Payable Book. आज हम करेंगे जो एक ही बुक रह गई थी हमारी वो थी Cash Book. ठीक है? तो Cash Book का सबसे पहले है हम जो डिस्कृप्शन उसका जो मीनिंग उसका वो हम डिस्कुस करेंगे. Cash Book, it is a book in which only bank and cash transactions are recorded. जिसमें हम क्या करते हैं सिरफ cash और bank transactions को record करते हैं. उसको क्या बोलेंगे? Cash Book. उसके बाद Cash Book serve the purpose of both journal and ledger. आप देखो, journal में क्या करते थे? परने entries pass करते थे, फिर इसको post करते थे ledger में. अब जो cash book है, ये दोनों का काम करती है. इसमें आपको अलग से entry और आपको ledger में पोस्टी करने की ज़रूरत नहीं है. क्योंकि जब आप performa देखोंगे cash book का, तो आपको ऐसे लगेगा जैसे आप ledger prepare कर रहे हो. ठीक है? तो cash book में क्या करेंगे? जब cash के साथ related transaction उसको ही हम record करेंगे. ठीक है? और देखो, जैसे performa हम discuss करेंगे, performa की एक side है debit side और दूसरी side है credit side. जैसे हमने ledger उसका performa discuss किया था cash account का, वैसे ही cash book हम prepare करेंगे. अब दिखो cash book है, एक side debit है और एक credit है. तो उसने क्या बोला third point पे? कहते हैं, check and cash receipt है. जो हम पैसा receive कर रहे हैं, उसको हम क्या करेंगे? debit. ठीक है? जैसे इस अपोस करो, मैंने किसी person से cash receive किया. तो cash क्या है? बि debit comes in credit, but goes out. तो cash में receive करेंगे, तो business में cash आ रहा है. ठीक है? तो cash entry के हाज है, cash account debited to any person to A. ठीक है? तो अब देको cash आ रहा है, तो cash receive करेंगे, तो किस side पे डालोंगी? debit side पे. ठीक है? debit side पे इसको record कर लोंगी. और इसी तरह अगर मैं cash payments और check through payments जो करते हैं, उसको हम कहा record करे एलेंगी on the credit side of the cash को. जैसे हम cash account repair करते हैं, अब देको cash always have debit balance. Cash का हमेशा debit balance होगा. अब देको cash में debit balance क्यों है? अब देको cash क्या है? debit balance क्यों है? डेविच पे इसको करेंगे? cash जितना आया, या पिर cash कितना in hand है business में. अब देको मैं, अब मेरे पास है यह 10,000 रुपरी तो म परश्रीज कुछ करने सकती ठीक है अब जितना पैसा मेरे पास होगा उतना ही मैं एसे एक्सपेंस उसको यूज कर सकती हो ठीक है तो इसे लिए हमेशा कैश का क्या रहता है डेबिट बैलेस अब देखो उसके बाद अब डबल कोलम सिंगल कोलम हम आगे डिसकस करेंगे अब यह बहुत इंपोरटन तरह है अंत्रक केश इंक्रीज होगा बज्नस में कैश आएगा तो इसको हम और जो करेंगे डैबिट साइट वे जो किकिकेश इंपोर्टिक है इमपोरटिकश पॉंट के बार जाए उसके इलावा हमेशा क्वेसटम में एक opening balance दिया रहता है cash in hand का तो उसको हम कहां शो करेंगे on the debit side business में पहले कितना cash in hand है उसको हम as the opening balance शो करेंगे on the debit side of the cash book ठीक है तो आप इस points को अच्छे से note कर लो यह काफी important points है cash book के बारे में अब देखो कहते हैं कि cash account की तरह ही है cash book तो हम cash book क्यों prepare करेंगे ठीक है क्यों इसकी जरूरत है cash book क्यों बना रहे अगर cash account अगर purpose पुर्पीर कर रहा है तो हम एक cash book बनाने की क्या जरूरत है देखो कहते है generally if cash account is open to record a cash related transaction इतने भी cash transaction है generally हम क्या open करते है cash account but if an accountant अगर accountant जो कि इनकी entries pass करता है और ledger में posting करता है जहारी कि जो financial statements prepare करता है अगर उसको लगता है जो उसको feel होता है कि जो separate book है cash book के लिए उसको prepare करने की जरूरत है तब ही वो क्या करेगा एक separate book जो है cash book की prepare कर लेगा ठीक है if an accountant feels to make a separate book for cash transaction ठीक है then अब देखो cash book तो तर prepare करेगा तो फिर cash record बनाने की कोई जरूरत नी है journal entries pass करने की कोई जरूरत नी है ठीक है यह दोनों की जो मैंने आपको एक first point के हिलावा second point मैंने last आपको बताया था कि it serves the purpose of both journal as well as ledger तो इसमें क्या है एक तरह का journal का purpose भी fulfill करता है और as a ledger भी यह proper अपना काम करता है ठीक है अब देखो cash book जो है वो क्यों हम prepare करते है आगर cash account बना सब्सक्ते हैं तो हम cash book जो है वो क्यों prepare करें एक तो यह कारण हो गया कि अगर accountant को रगता है दूसरा है कि अगर business जो वो grow कर रहा है पहले तो था कि अगर start किया तो transaction जो थी वो limited थी आप दिको जैसे business grow करेंगा वैसे वैसे cash receipt भी काफी हो जाएगे cash payments की transactions भी increase हो जाएगे तो इसे वरे से अगर number business transaction increase होती है तो तब ही हमें क्या करना पड़ता है एक separate book जो है वो transactions के लिए prepare करने पड़ती है ठीक है तो एक point तो यह होगा कि accountant को feel होता है तो वो separate book prepare करेगा उस case में हम journal entries और ledger posting ही करेगे अगर वैसे दो cash account ही prepare करेगा cash book नहीं करेगा अगर accountant को लगता है तब ही करेगा उसके लागा need क्या है जैसे business grow करेगा तो क्या करेगा businessman एक जो separate book है उसको prepare करेगा यह बहुत important points है अब इसको भी अच्छे से note कर लो अब देखो cash book cash book जो है mainly three types की होती है एक special type होती है जो three types है वो कौन कौन सी है single column cash book double column cash book और triple column cash book जनलि जो business traders जो होते है वो जनले triple column cash book prepare करते हैं single column cash book में सिर्फ cash का column था cash की ही रिस्डर पेपेंट की discussion करेंगे उसमें ठीक है तो आज हम जो discuss करेंगेँ वो single column cash book की है अब देखो जो double column cash book है उसमें क्या करते है cash और दूसरा जो column है वो किसका बंता है bank column ठीक है तो double column में क्या prepare करेंगे cash और bank का ठीक है third जो मैंने आपको बताई triple column cash book उसमें three column draw करो गया जिसमें आपका first column cash, second column bank और third column आजएगा discount ठीक है तो आज हम discuss करेंगे single column cash book ठीक है ऐसे ही हम सारी discussion करेंगे जैसे single column cash book then double then triple और then petty cash expenses जो petty cash expenses जो क्या करता है small expenses जो होते हैं उनको record करता है जैसे telegram, stationery, GST, postage ऐसे करके कुछ जो माईनी जो simple simple जो question जो amount के जो transactions हमें दी जाती है जैसे telegram, stationery, small amounts के ठीक है उसको हम record करेंगे petty cash expense में बाकि इसके discussion इसका meaning हम discuss करेंगे जब हम petty cash book करेंगे आप देखको एक question आपको मेरे पिछी नजर आ रहा होगा यह है single cash column के जो book है वो हम prepare करेंगे अभी आप क्या करूँ जो मैंने आपको question दिया जैसे enter the following transactions in the books of ABC traders ठीक है date है question आपने transactions को record करना है आपने cash book जो है वो prepare करनी है single column cash book को हम simply cash book भी बोल सकते है ठीक है details आपको given entries की और amount ठीक है आप इसको इसको इसके नोट कर लो इस question को हम आप इसके उपर discussion करेंगे पोस करके आप question पर नोट कर लेना अभी हम single column cash book को discuss करते हैं अब ठीक हो first entry क्या थी first entry की cash in hand 27,000 सबसे पहले debit credit जरूर लिखे लेना मैंने आपको पहले बताया है कि जो receipt है वो कहां शो करेंगे debit side जो payments है वो कहां शो करेंगे credit side ठीक है तो सबसे पहले ही increase in December 2019 ठीक है अब यह first December को entry कर रहे है cash in hand cash in hand कितना है 27,000 cash in hand का मतम opening cash balance हम इसको कैसे शो करेंगे debit side क्योंकि cash है हाथ में भी cash in hand है business में तो हम उसको क्या करेंगे increase हो रहे है brought down करें यानकी as a opening balance record करें ठीक है दिखो same ही लग रहे है cash account की तरह ठीक है two balance brought down कितना amount है 27,000 ठीक है यह तो थी first entry date नहीं आपने जो जो स्की detail थी उससे आपने उसको record करना है और साथ में निखना है amount ठीक है उसके बाद जो 6th को entry पास की है cash received from seek आप देखो cash received की है तो cash received का मतलब क्या है cash business में आ रहा है तो आ रहा है तो increase करेंगा cash को तो हम उसको कहां show करेंगे as a receipt on the debit side लेकिन जैसे cash book prepare करते है cash account में जैसे हम अलग जो साथ में entry में जैसे जो person अब यहां पर क्या entry पास करेंगे cash account debited to see see क्या है giver ठीक है तो हम cash को छोड़गे जो second entry में जिसका नाम है जो second aspect है उसको हमरी बोड़ करेंगे तो यहां पर क्या जाएगा to see कौन सी date को पास करनी है six six December और amount amount है 11,000 क्या पता उसके बाद third entry eight को insurance पे किया था ठीक है insurance पी किया था 3000 आपको insurance पे किया है insurance to cash अब cash क्या decrease हो रहा है तो cash decrease को आप कहा शो करेंगे on the credit side कौन सी date को 8 December को by insurance expense है 3000 उसके बाद जो next entry है furniture purchased वो हमने कब के थी 11th को आप देको यह भी खर्चा है cash decrease होगा तो इसको भी कहा शो करेंगे by salary side यहनकी credit side तो क्या आएगा by furniture ना की purchases क्योंकि बैने आपको पहले भी बताया था जो acid है उसको हम नाम as a acid ही use करेंगे जगर machinery है तो machinery अगर building है तो building ठीक है अब देको क्या आएगा by machinery 11th December by machinery machinery में कितना amount 6000 पर फर्णीचर पर फिरेजर थीक है अगर फर्णीचर पर फिरेजर ना है तो कोई बात दे आप क्या रिखोगे by furniture क्या है acid तो यहां पर क्या आजाएगा by furniture और amount कितना है 6000 ठीक है अब देखो next entry है 14 को की गई है sold goods for cash तो cash sales की है अगर sale करी तो cash business में आएगा तो यानि क्या आजाएगी वो receipt हो जाएगी constitute को sold की है 14 December को cash to sales तो second aspect record करेंगे तो क्या आजाएगा to sales receipt है ना ठीक है sales करूँ भी तो cash आएगा कितना amount है 16,000 उसके बाद देखो next entry है 19 December को entry है purchased goods from sahil for cash purchase is to cash entry हो जाएगी पास ठीक है आपको journal entries पास करनी आनी चाहिए ठीक है अब देखो पर chase किया तो cash पे किया होगा तो cash कहाँ पे आएगा पे किया है payment किया on the credit side तो कितना amount पे किया है 30,000 तो यहाँ पे क्या आजाएगा by purchases ना 30,000 कौनसी डेक पर entry पास किया है 19 December उसके बाद देखो next entry is 22nd December को किया है cash पे किया है इसको S को अब देखो cash पे किया है तो cash payment किया है तो कहाँ आएगा credit side पे entry क्या हो जाएगी S to cash ठीक है अब यहाँ पे क्या आएगा by S यानि कि जो receiver है 22nd December को और कितने पेमेंट किया है 4000 ठीक है अब देखो next question है sold goods to Ramesh for cash 25th December को goods cash सेल किया किसको Ramesh को ठीक है लेकिन cash में सेल किया cash रसेल किया और credit रहेंगे तो हम किसको priority देगे cash को ठीक है तो यहाँ में क्या आजाएगी to sales cash to sales entry हो जाएगी to sales अब देखो sales कितनी है 25th December 25,000 ठीक है next entry देखो 28 December में cash deposit करें बैंक में ठीक है बैंक में cash deposit करेंगे तो बैंक में जाएगा पैसा बैंक में इंग्रीज हो जाएगा बैंक भी क्या है asset है तो entry क्या cash जा रहा है entry क्या pass करेंगे bank account debited to cash ठीक है bank कम banks में आ रहा है यानिकि bank में कमीन है और cash goes out है तो यानिकि bank account debited to cash account अब देखो इसकी entry date कौनसी है 28 December आप देखो two cash cash में जाएगा क्या आएगा buy bank buy bank bank account debited to cash payment जा रही है तो 28 December कितना amount है 5000 ठीक है अब देखो ऐसे रेंट पे करें next century में और next century में salary पे करें रेंट कितना पे करें 1000 salary पे करें 8000 दोने payment है दोनों ही कहां आएगी दोनों ही आएगी credit side पे 30 December को एक entry है जिसको आएगा buy rent कितना 1000 उसके बार 30 याने कि 34 December को buy salary कितना amount देगा 8000 ठीक है अब देखो जब हम इनकी totally करेंगे सबसे पहले सबसे पहले हमेशा cash पर debit balance होगा तो यही side drive हो increase आएगी यानि कि यही side drive हो बड़ी इनकी side आएगी 27000 11000 और इन सबको जब हम plus करेंगे तो हमारा आएगा 79000 तो यानि कि यही side बड़ी होगी यही side सबसे larger amount की होगी तो इसी को हम दोनों side पे क्या कर देंगे total 79000 आज देखो इसको plus करके देखो कितना 9000 3000 6000 9000 थर्टी थाउजन प्लस करेंगे तो 39000 4000 प्लस करेंगे 43000 5000 प्लस करेंगे 48000 और 48000 में 9 जब प्लस करेंगे 9000 तो आंसर आजाएगा 57000 आज देखो total expenditure कितना किया 57000 और cash हुआ कितना 79000 ठीक है 79000 मेंसे अगर 57000 आप माइनस करोगे तो आपका अंसर क्या आजाएगा 22000 और जो shorter side पर क्या करेंगे 21st December last month की date है उसको आप entry pass करते होगे by balance carry down यान किसको as a closing balance आप cash book में show करते होगे कितना 22000 ठीक है और उसको क्या करोगे next जो year है उसको आप क्या करोगे as a first January 2020 में आप show करोगे as a two balance brought down 22000 अभी ये next year का क्या बन जाएगा next year का opening balance बन जाएगा two balance brought down 1st January 2002 ठीक है तो यान कि यह जो amount है 22000 अब यह क्या बन गया next year का opening balance I hope कि आपको single column cash book का performa और जो question कैसे आपने इसको perform करना है कैसे आपने इसको calculate करना है single column cash book को कैसे prepare करना है वो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा question अच्छे से note कर लेना video को post करके उसके बाद पहले खुद करके देखना बिल्कुल cash book की cash account की तरह यह यह वनी book ठीक है तो इसमें सिरफ एक ही column हम prepare करेंगे that will be cash इसमें सिरफ cash transactions को record करेंगे जो on credit basis है वो हम पहले कर चुके है अगर purchase है तो purchase book में जाएगी अगर sale है credit पे तो sale book में जाएगी ठीक है तो हम इसमें क्या record करेंगे सिरफ cash transaction तो guys आज के video में बस इतना है कि single column cash book है क्या single column cash book कैसे prepare की जाती है उसमें एक column बनता है ठीक है I hope कि आप उच्छे से समझ आ गया होगा ठीक है तो guys kindly subscribe my channel and press bell icon to get all the further notifications my videos about my videos तो guys I hope कि आपको मेरा session अच्छा लग रहा होगा आपको जितने भी मैंने passing जो मेरे past videos है जो मैंने अभी आपको किये हैं subsidiary book ledger वो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा तो आगे आगे करने के लिए पहने पिछले videos मेरे follow करना ठीक है guys thank you very much bye bye take care कि BIG कि नागे Кर और रहा कि अपकative है Pokemon क्योग 14 बारे क्ना धो और को DRO कि लिए टूछ रहा है क्योड़ uh क्योड़ इमाश दूप क्योड़